तो हलोव फ्रेंद्स कैसे हैं आयोब अचे होंगे तो हमेसा के तरह मैं कांटेंट और लेकर किया है तो मेरे पास एक samsung का A51 model है जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास Samsung A51 model है आप यहाँ पर देख सकते हो तो friends अगर आपको यहाँ पर इसकी दिक्कत आ रही है न्यू अपडेट के कारण कि यह हमारा हाड डिसेट नहीं हो रहा है या आपको सही वे से पता नहीं चल पा रहा है friend तो मैं इसकी हाड ड किजिए मैं इस पर वीडियो लेकर आँगा और उसमें आप वीडियो में बने रहेंगे मैं friend मैं आगे चलके इसकी FRP की बाइपास वीडियो भी डालने वाला हूँ तो सबसे पहले हम इसकी पैटरन को हटाएंगे हाड डिसेट करेंगे friend अगर आपको हाड डिसेट आप कर है जैसा कि आप देख सकते हो आप हाड डिसेट के लिए तो इसको हाड डिसेट में अगर आप में दिक्कत आ रही है friend तो मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि वीडियो को लाश्ट देखेगा आपको समझ में आ जाएगा friend तो चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो चली वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं तो जैसा कि आप करते हैं अगर पहले तो आफ करते हैं तो पावर की को हमने प्रेस किया हुआ है तो पावर की को हमने प्रेस किया हुआ है तो यहां पे यह हमारा नहीं आ रहा है तो आप से डाउन करते हैं आप यहां पे भी जात तो यह आप देख सकते हैं पर अगर पावर आफ आफ करते हैं तो यहां पर भी मारा पावर आफ नहीं हो रहा है क्योंकि यह पर पैटर्न लगा हुए निसक्यूरिटी के कारण एक सांध मैं मैं ऑप्राने आफ देखा हुआ है चैसा की यह उसके है उसके बाद जाये-पर प BROWN की को देवाना और जैसे हमारा स्कीन आजाएगा आपको अब दबाना होता है जैसा कि आपने पुराने वीडियो में पुराने मेथड में आपने इसको देखा हुआ है तो यह हमारा काम नहीं करता है फिर से हमारा फोन आन हो चुका है तो इसको हम सही भी में आपको बताएंगे कि आपको इस तो आप वीडियो को लास्टेंट तक जरूर देखिएगा और स्टैप बाइस टैप आप हमारे वीडियो को वाच करिए तब जाके आपको समझ में आने वाला है तो इसमें करना क्या है आपको तो कम्पियूटर की तुरू आपकों को अब यह जो process आप कर रहे थे friends आपका नहीं हो रहा था तो यहीं चीज मैंने यहां पर दिखाने की कोशिस की है अब आपको करना क्या है वही सेम प्रोसेस फिर से करना है volume down और home button और power key को एक साथ प्रेस करना है जैसे restart होगा आपको friend up button को click कर देना है तो जैसे हमारा यह restart हुआ हमने यहां पर बटन को click कर दिया यहां पर देख सकते हैं चार्जिंग का इकन आपको आ जाना चाहिए अब यह प्रॉपर तरीके से देख सकते हैं हमारा यह phone off हो चुका है पहले आपने data cable से लगाया तो फोन हमारा off नहीं होता था देख सकते हैं हमारा charging लोगों पर आ चुका है आप यह पर देख सकते हो पहले फोन आप जैसे ही उसको करते थे होगा फ्रेंट्स बवर्ती तरीके से हमारा यह हो जाएगा देख सकते हैं बहुती ईजली तरीके से वन क्लिप में हमारा नहीं होता है और और काफी चीजे दिखाए जाती है नहीं होता है आप वोइस के साथ क्योंकि नहीं रहती है तो अब इसे हमें करना ह solution पर जाना वाइब डाटा वाइब डाटा फैक्ट्र रिसट अब को यह है और यहां पे कर देना है तो आप यह देखिए अपका पैटरन हट जाएगा अब इसे में simple तरीके से कर देते हैं reboot अभी ये reboot हो जाएगा और हमारा जो pattern और password था वो बहुत ही easily तरीके से remove हो जाएगा तो ये हमारा Samsung Galaxy A51 आप और भी ऐसे latest phone को आप कर सकते हैं friend जैसा कि आप देख सकते हैं तो अभी हमारा phone बहुत easily तरीके से हो जाएगा तो अभी थोड़ा सा hard reset हुआ है तो बूट करने में time लगेगा friend तो जैसे ये boot हो जाता है तो मैं आपको यहाँ पर करके दिखा देता हूँ बाकि basically हमारा hard reset हो चुका है और थोड़ा सा time लगेगा boot होने में और जैसे ये boot हो जाएगा तो ये friend FRP पर चला जाएगा तो नेक्स वीडियो में इसकी FRP bypass वीडियो बनाने वाला हूँ तो वीडियो को लास्ट इंट तक आप जरूर देखिएगा तब जाके आपको proper समझ में आगा तो ये ट्रिक आपको थोड़ा सा वाइस के साथ अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताएगा कि ये ट्रिक आपको कैसी लगी अगर वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है चली मिलते हैं किसी नेक्ट वीडियो में थैंक्यू सो मच